नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे china के नए मैरीटाइम लॉ के बारे में, क्योंकि इसकी वजह से पूरे रीजन के अंदर एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो सकता है। यहां पर आप देख पाओगे इस तरह के बहुत सारे आर्टिकल्स आ रहे हैं, new Chinese maritime law could be time bomb. तो इसके बारे में डिटेल से समझेंगे कि इसको टाइम बॉम्ब क्यों बोला जा रहा है, क्या परेशानी खड़ा कर रहा है china यहां पर अपने नए मैरीटाइम लॉ के माध्यम से। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है और वहां पर जाकर जितने भी कोर्सेज हैं बहुत ही कम दाम पर आप उसको अवेल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। देखिए, फर्स्ट ऑफ सितंबर से ऑलरेडी यहां पर china ने अपना जो नया मैरीटाइम रूल्स है उसको लागू कर दिया। देखो मैरीटाइम रूल्स क्या होता है, जाहिर सी बात है हम मैरीटाइम की बात कर रहे हैं, मतलब जो ओशन, जो वाटर्स हैं उससे रिलेटेड जो, जो भी नियम कानून होते हैं एक पर्टिकुलर देश के, वो वाला एक नया कानून बनाया गया है china के द्वारा कि मतलब उसके वाटर के अंदर कौन एंटर कर सकता है, अगर एंटर करना है तो कौन-कौन से नियम को फॉलो करना होगा, क्या क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना होगा। तो ये सारी चीजें आपकी मैरीटाइम रूल्स के अंदर आ जाती हैं। तो यहां पर बेसिकली china यही कह रहा है कि कोई भी बाहरी देशों का वेसल है, जो शिप है, वो अगर china के मैरीटाइम टेरिटरी के अंदर आता है तो उसको china के अकॉर्डिंगली जो लॉज हैं वो फॉलो करने होंगे। अब ये जो लॉज है मैं आपको आगे बताऊंगा ये इतना ज्यादा प्रॉब्लमेटिक क्यों है, लेकिन इसके फार रीचिंग कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, स्पेशली जो south china sea है, ईस्ट china sea हो गया और जो ताइवान स्ट्रेट है। अब मैं कहता हूं जब south china sea आपको पता होगा, ये आप ऊपर china देख रहे हो, उसके नीचे ये वाला जो पूरा रीजन है ये south china sea हो गया, उसके ऊपर आप जाओगे तो यहां पर ताइवान है तो इसको कहा जाता है ताइवान स्ट्रेट, और उसके ऊपर आप देखेंगे तो ये आपको ईस्ट china sea मिल रहा है। तो ये जो पूरा रीजन है वहां पर काफी बड़े प्रॉब्लम्स यहां पर क्रिएट हो सकते हैं। और स्पेशली जो आसपास के जो रीजन है, ये जो आप अलग-अलग देश देख रहे हो, चाहे वियतनाम की आप बात करिए, फिलीपींस की बात करिए, ताइवान के साथ तो लगातार कॉन्फ्लिक्ट चलता ही रहता है। इसके अलावा इवन जो यूएस है उसके साथ भी कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। मैं आपको आगे बताऊंगा ऐसा क्यों है। तो सबसे पहले यहां पर क्वेश्चन आता है कि ये नया लॉ है क्या, ये कानून में ऐसा क्या है जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए china ने ये जो कानून बनाया है इसके तहत वो ये कह रहा है कि उसके टेरिटोरियल वाटर्स के अंदर, अब आपको पता होगा यूएन क्लॉज के अकॉर्डिंगली जो डेफिनेशन दिया गया है टेरिटोरियल वाटर का, वो क्या होता है कि आपके जो ओशन वाटर है जहां पर आपका लैंड खत्म होता है और ओशन स्टार्ट होता है, वहां से लेकर 12 नॉटिकल माइल्स तक, ठीक है, उसको आपका कहा जाता है टेरिटोरियल वाटर। लेकिन आपको पता ही है china जो है अपने अकॉर्डिंगली चीजें को डेफिनेशन वगैरह सब बदलता रहता है, वो आगे हम देखेंगे। लेकिन china बेसिकली ये कह रहा है कि अगर उसके टेरिटोरियल वाटर में कोई भी फॉरेन शिप एंटर करती है तो यहां पर उसको चाइनीज सुपरविजन के अकॉर्डिंगली ही एंटर करना है, मतलब कि उसको china की सारी बातें माननी पड़ेंगी। और यहां पर आप देख सकते हो ये बोला गया है कि जो भी फॉरेन ships होंगी, चाहे वो न्यूक्लियर वेसल हो गया, सबमर्सिबल जो, जो पानी के अंदर चीजें चलती हैं, ships carrying radioactive materials, ship carrying bulk oil, chemical, liquefied gas, मतलब कोई भी कमर्शियल हो, मिलिट्री, कोई भी शिप हो यहां पर, चाहे वो हार्मफुल सब्सटेंस कैरी कर रही हैं या फिर नहीं भी कर रही हैं, तो उनको अपनी सारी जानकारी उस शिप के बारे में जितनी भी जानकारी है वो यहाँ पर china को बतानी पड़ेगी कि कब वो एंटर करेगी, उस शिप के अंदर एग्जैक्टली क्या क्या है, किसके लिए है, यूज क्या होगा, हर एक चीज यहाँ पर उसको बताना पड़ेगा। अब इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो जो शिप का नाम है, कॉल साइन किया, करंट पोजीशन क्या है शिप की, हर एक चीज ट्रैक किया जाएगा china के द्वारा, ऐसा यहां पर china का कहना है। देखो ये कोई, अगर आप एक तरह से देखो तो कोई भी शिप आपके अगर टेरिटोरियल वाटर में एंटर करती है तो ऑब्वियस सी बात है आपको उसके बारे में पता होना चाहिए, ये इसमें कोई गलत नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है china के साथ, china तो कह सकता है कि ये पूरा ही टेरिटोरियल वाटर हमारा है, तो china तो यही क्लेम करता है ना जो south china sea है, भले ही उसका कोई कुछ हो या फिर ना हो यहां पर इस पूरे रीजन में, लेकिन यो कहता है कि ये पूरा टेरिटोरियल वाटर है, मतलब ये पूरा china का है, आप देख सकते हो। इसी की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। कल के डेट में कह देगा china कि ये जो इंडियन ओशन है ये भी हमारा है, जो बे ऑफ बंगाल है ये भी हमारा है, मतलब कलकत्ता से अगर हम विशाखापट्टनम जाएंगे तो उसकी जानकारी क्या हमें फिर china को देनी होगी? ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है, मतलब कुछ कोई सेंस नहीं बनता इस बात का, लेकिन फिर भी china इस तरह के कानून को लेकर वो आ रहा है और इसी की वजह से बोला जा रहा है कि पॉसिबल है कि मिसकैलकुलेशन हो सकता है। अब, अब जैसे यूएस हो गया, जो स्ट्रांग देश है, क्या वो बात मानेंगे? नहीं मानेंगे। तो वहां पर उनका अगर शिप अंदर, अंदर एंटर कर रहा है तो south china sea के अंदर इसके अंदर एंटर करेगा तो जाहिर सी बात है कि यूएस के शिप हो गए, ब्रिटेन के शिप हो गए, वो मानेंगे नहीं इस बात को। और हो सकता है कि china कहेगा कि आपने हमारे जो है नियम कानून का उल्लंघन किया है, हम आपके ऊपर अटैक कर रहे हैं, तो कुछ भी हो सकता है। तो ये बहुत बड़ा एक रिस्क है, इसीलिए इसको टाइम बॉम्ब के साथ कंपेयर किया जा रहा है। और ये पूरा रीजन हो गया South China Sea, Taiwan Strait, East China Sea, हर जगह ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, स्पेशली जो पूरा रीजन अगर आप देखोगे तो south china sea का लोकेशन अगर आप देखो तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। यहां पर कई सारे देश देखने को मिलते हैं, China, Taiwan, Philippines, Brunei, Malaysia, Indonesia, ये सब आप यहां पर देख सकते हो। फिलीपींस, वियतनाम हो गया, मलेशिया, ब्रुनई, सभी आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। और खास बात इसमें यह है कि विश्व का वन थर्ड, जी हां दोबारा सुनिए, विश्व का वन थर्ड जितना भी शिपिंग है वो इसी माध्यम से होता है, जो मलक्का स्ट्रेट हम जिसको कहते हैं ना, और ये south China Sea, one third आप इमेजिन करके देखिए जो पूरे विश्व की शिपिंग है वो वहां से होती है। तो क्या हर एक शिप को ये सारी जानकारी china को देनी होगी? तो ये बहुत बड़ा प्रश्न हो जाता है। इसके अलावा इवन भारत के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है, हमारे जितने भी संबंध हैं ईस्टर्न एशिया के साथ या फिर जो भी अगर आप देखो, चाहे हम ऑयल और गैस के एक्सप्लोरेशन की बात करें, सभी कुछ आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर हमारा कमर्शियल और मिलिट्री इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है। एशियन कंट्रीज हो गए, जापान, साउथ कोरिया, सभी के साथ हमारा काफी इंपॉर्टेंट रोल है। एनर्जी सप्लाई वगैरह वहां से की जाती है। इनफैक्ट यहां पर अगर हम बात करें भारत की, तो भारत का 55% ट्रेड वो इसी रूट के माध्यम से होता है। तो यू कैन इमेजिन कि ये भारत के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा आपको याद होगा कि हम वियतनाम के साथ मिलकर यहां पर जो ऑफ शोर ऑयल जो ड्रिलिंग है वो भी कर रहे हैं, राइट, जो ओ ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के साथ और वियतनाम के साथ मिलकर ये सारी चीजें यहाँ पर की जा रही हैं, जिसको लेकर ऑलरेडी china प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। तो ये सारी चीजें क्या बताती हैं कि वहां पर जो कॉन्फ्लिक्ट है वो अल्टीमेटली बढ़ने ही वाला है। और जो भी यहां पर china कहता है कि ये 9 dash line के अकॉर्डिंगली ये पूरा एरिया उसका है, तो बाकी के जितने भी देश हैं, चाहे वियतनाम हो, फिलीपींस हो, सभी का कहना है कि ये गलत है, ये जितना भी टेरिटोरियल वाटर है ये हमारे अंडर आना चाहिए, ना कि china के अंडर, ठीक है, या फिर एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, ये सब इन देशों के पास आना चाहिए। लेकिन china कहता है नहीं, यहाँ पर कुछ कुछ जो आइलैंड है उसके ऊपर हमने कब्जा कर रखा है, वो हमारे होंगे। तो ये I hope कि आप प्रॉब्लम समझ रहे होगे। मतलब यूएस भी क्या है उसको कंटेस्ट करता है, क्योंकि यूएस के भी इंटरेस्ट हैं फिलीपींस के साथ, अलग-अलग देशों के साथ, वो उनको प्रोटेक्ट करता है। तो ये, ये दिक्कत आपको यहां पर देखने को मिलेगी। और रिसेंटली भी आपको याद होगा, अभी जब प्रेसिडेंटशिप भारत के पास थी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर, तो वहां पर भारत ने पहली बार, मतलब आज तक कभी भी मैरीटाइम से रिलेटेड चीजों को लेकर चर्चा नहीं हुई थी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने, लेकिन जानबूझकर भारत ने पहली बार यह मुद्दा को यहां पर लेकर आया था। और उसमें भी आप देखो तो यूएस और china दो आपस, दोनों आपस में भिड़ गए थे। यहां पर जो यूएस है वो उसका यह कहना था कि ये अनलॉफुल है जो भी मैरीटाइम क्लेम किया जाता है china के द्वारा। china का यह कहना था कि नहीं, यूएस जो है वो आर्बिट्रेरीली अपने वेसल्स को, अपने शिप को उसके अंदर भेजता रहता है, जो कि गलत है। तो दोनों आपस में काफी ज्यादा एक लड़ाई जैसा माहौल हो गया था सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर भी। अगर हम इंटरनेशनल पोजीशन की बात करें, देखो इंटरनेशनली आप देखो, मैंने आपको बताया यूएन क्लॉज, ये आपका जो लॉ ऑफ द सी होता है उसके अकॉर्डिंगली चीजों को डिफाइन किया गया। इसमें यही बोला गया है कि जो टेरिटोरियल आपका सी, सी, सी स्टार्ट होता है वो हम बेसिकली देखेंगे 12 नॉटिकल माइल्स तक, मतलब यहां से सी स्टार्ट हो रहा है, लैंड खत्म हो रहा है, वहां से लेकर 12 नॉटिकल माइल्स तक आपका जो है ये टेरिटोरियल वाटर में आएगा, मतलब ये पूरी तरह से उस देश के अंडर में आता है, ठीक है। इसके अलावा 200 नॉटिकल माइल्स तक अगर आप देखो तो ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है। कहने का मतलब है कि ये टेरिटोरियल नहीं है, मतलब उस देश का एक्सक्लूसिव राइट नहीं है, लेकिन यहां पर जो रिसोर्सेज पाए जाते हैं वो उस देश के होंगे, लेकिन कोई भी शिप वगैरह आती जाती है तो वो वहां से गुजर सकती है। तो ये ऐसा नियम वगैरह आप देखोगे तो यूएन क्लॉज के अकॉर्डिंग देखने को मिलता है। और, और यहां पर एक चीज देखने वाली बात है कि खुद china इसका मेंबर है, ऑल्दो यूएस इसका मेंबर नहीं है यूएन क्लॉज का, आ, उसका सिग्नेटरी नहीं है, लेकिन china, भारत, आ, बहुत सारे देश आपको देखने को मिलेंगे वो इसके मेंबर्स हैं। तो फाइनली कंक्लूजन में ये चीजें क्या निकलती है, देखो कंक्लूजन यही निकलता है कि ये जो लॉ लाया गया है china के द्वारा, सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि china इसको इंप्लीमेंट कैसे करेगा। मतलब कि china कह रहा है कि हमारा रूल्स रेगुलेशन होगा तो इंप्लीमेंट कैसे किया जाएगा, क्योंकि शिप्स तो अभी भी आएंगी जाएंगी गुजरेगी, तो क्या china ने सिर्फ अपने पेपर पर लिखने के लिए इसको कर दिया है। दूसरा यहां पर जो यूएस, अक्सर आप देखोगे तो यूएस फ्रीडम ऑफ नेविगेशन आपने सुना होगा, एक्सरसाइज करवाता है, अपने शिप्स वगैरह को भेजता है, तो जाहिर सी बात है वो बीजिंग की बात नहीं मानने वाला, तो क्या इसकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होगा, ये क्वेश्चन खड़ा होता है। और तीसरा यहां पर जो क्वेश्चन यही है कि बाकी के जो देश हैं वो इसको लेकर कैसे रिएक्ट करेंगे, या ये जो एग्रीमेंट है इसको लेकर चैलेंज किया जाएगा, क्या होगा वो आगे आने वाला समय बताएगा। लेकिन अभी के लिए फर्स्ट सितंबर से ये चीज लागू हो गया है, इसी के बारे में आपको जानकारी देना था। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, यहां पर देखो sea law of the sea convention मैंने आपको बताया ना, यूएन क्लॉज, उसके अकॉर्डिंगली यहां पर कई सारी चीजों का प्रोविजन है, ठीक है। कौन सा प्रोविजन उसके अंदर नहीं है वो आपको बताना है, कौन सा नहीं है। और इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम वहां पर जाकर आप सारी तैयारी कर सकते हैं, बहुत ही कम दाम पर सब सारे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.